परणसी में एक्शन में दिखें सीम योगी काम में लापरवाही और बैठक में गयर हाजर मिलने पर यूपी पीसील के अमटी को क्याने लंबेत काम में धीमी रफ्तार पर जल निगम की चीप इंजीनियर को दीचेताबनी आज लगनाव पहुचेंगे जितन प्रिसाद समर्थकों को जॉइन कराएंगे बिज़ुपी हाल ही में बिज़ुपी में शामिल हुए है जितन प्रिसाद लोनी वाइरल विडियो कांच में गिरफ्तार चार और आरूपियों को मिली जमानर थार्मेक उनमात फैलानी की कोशिश करने वाला सपानेता उमेद अभी भी फराग तलाश में जुटी चे पुलिस टीमे एटा में पुलिस की गाड़ी और बाइक में भीडनत हादसिम बाइक सवार तीन की मौत तीन पुलिसकर में घायल विजोर थाना इलाके में हुआ हदसा आग्रा में ऑक्सिजन सप्लाई बंद कर मौक्ट्रिल करने वाले पारस अस्पताल को मिली ख्रीन चेट प्रिशासन की चार सदसे टीम ने जांच में पाया चबिस सताइस मैं को हुई थी सोलहा मरीजों की मौत लेकिन ऑक्सिजन की कमी से नहीं गई एक भी जान लकनाओ में वैक्सिनेशन की रफ्तार को तेज करने के लिए डियम ने नियुक्त किये नोडल अधिकारी कहा पूरे जनपत को जल से जल वैक्सिनेट करना है लक्षे मतुरा की व्रंदवन में कोविट अस्पताल में ओपीडी हुई शुरू डॉक्टर्स पर समय से ना आने का आरूप शाजानपुर दौरे पर वहुची क्याबिनेट मंत्री सुरेश खना कहा कुरूना की तीसरी लहे से लड़ने के लिए प्रदेश पूरी तरह से तयार बागपत में कोटवाली के दारोगा पर छात्रा ने दुशकर्म की कोशिश का लगाया आरूप पिडिता ने महिला आयोग की सदसे मीना कुमारी से की शिकार मीना कुमारी ने सियो सिटी अनुच मिश्वा को तलब किया मुझफण अगर में पुलिस प्रिशासन ने अपराधी शादाब और भीम पर शिकंचा कसा है अपराध के जरिये अर्जित एक करोण की संपत्ति जब्त की है पुरया में युबक को घर में बंधक बनाकर पिटाई का मामला विडियो बारल मामले की जाँच में जुटि पुलिस लकनाओं की आश्याना पुलिस ने दुकानों में चोरी करने वाले एक बड़े गिरो का खुलासा किया है पुलिस ने इस गिरों के चार लोगों को अंग्रेजी शराब की पेठियों के साथ गिरफ़तार किया पागपद में मामुली विवाद में युवक ने अपने सगेध हाई की गोली मार कर हतिया कर दी फड़ार आरूपी की तलाश में जुटे पॉलिस अम्रोहा में पुलिस ने लूट के मामले का खुलासा किया है लूटे हुए सामान के साथ दो आरोपियों को गरफतार किया हर दोई में पुलिस ने गैंक्स्टर एक्ट के तहट वांचित चल रहे 25,000 के नामी को गरफतार किया है महराजगंच में पुलिस ने किया हत्या की खटना का खुलासा आरोपियों को गरफतार कर चाको बरामत किया आजमगर में जांच में 50 शिक्षक, पाइगर परजी, एफाइयार दर्च कर मामले की जांच हुई शुरू कोंडा में शादी समहारों की दोरान असले का प्रदर्शन करने का विडियो सोशल मीडिया पर वारल पुलिस ने आरोपिय को गरफतार किया शामली के जंगल में मिला बारहा सिंगा का शफ, रामिणों ने शिकारियों को शिकार करते हुए देखा, पुलिस के आने से पहले शिकारी हुए फरार मामले की जांच चारी मुजफर नगर में विवाहिता की संदिक परिस्तियों में हुई मौद परीचनों ने लगाया, ससुराल पक्ष पर दहिज, हत्या कारूप पुलिस ने शुरूप की चांच अम्बेटकर नगर में पुलिस ने मुटपेड में एक शाति लुटे रहे और उसकी दो साथियों को गरफतार किया, बदमाश के खिलाफ कई मुकद में हैं दाज बागपत में क्यूबा का शुफ मौद के 18 दिन बाद कबर से निकाला गया, दरसल परीचनों ने हत्या कारूप लगाया, जिस पर पॉस मौटम के लिए दुबारा शुफ पहार निकाला किया मुझफर नगर में पुलिस ने मुटफेड के दौरान गोकश को गरफतार किया, कबसे से गुमांस और एक गोवंच परामत हर दोई में परीचनों की शिकायत पर आट महीने बाद की शूरी का शफ कबर से बाहर निकाला गया, परीचनों ने हत्या कारूप लगाया उनाफ में जमीन के विवाद में बुज़ुर्ग की हत्या, पुलिस ने 6 लोगों के खिलाफ मुकदना दर्च कर दो को गरफतार किया बागपत में पुलिस मुडफेड में 25,000 का एनामी हुआ गरफतार करीब आधा, दर्चन मुकदनों में वांचित चल रहा था बदमाश प्रयागराज में ग्रामणों को जाड़ियों में मिली साथ महिनी की मासूम, ग्रामणों ने बच्चे को अस्पताल में कराया भर्ती, पुलिस ने शुरू की जाँच नौईटर में ब्लाक फंगस के इन्जेक्शन बेशने की नाम पर ठगी करने वाले गिरों का एक आरूपी गिरफतार, ठाना सेक्टर उन्चास और प्राइम ब्रांच की सयुफत का रवाई प्रोजबाद में प्रॉपर्ट्री विवाद में सुनवाई ना होने से नाराज महला पानी की तंकी पर चड़ गई, महला ने परिवार की लोगों पर प्रॉपर्ट्री हत्याने का आरोप लगाया प्रयागराच में सनातन धर्म के खिलाब सोशल साइट्स पर दुश परचार करने वालों को अब दंडी सन्यासी जवाब देंगे दंडी सन्यासियों ने जल्दी सोशल साइट्स पर सक्रिये होने का फैसला किया है मतरामी डॉक्टर्स ने मनाया नेशनल प्रोटेस्ट रे काली पठी बांथ कर किया प्रदर्शन सरकार सी डॉक्टर्स को सुरक्षा देने की मांग की लकनाव में डॉक्टर्स ने किया प्रदर्शन, डॉक्टर्स के साथ हो रही अभदरता और गलत वैवार को लेकर किया प्रदर्शन गोंडा में गोदाम प्रभारियों पर लगा मनमानी का आरोप एक महिने से नहीं खरीदा जा रहा है गेहूं, किसानों ने किया विरोध प्रदर्शन अमेठी में संग्रामपुर ब्लॉक के गेहू क्रेकेंद्र पर नहीं खरीदा जा रहा है गेहू अधिकारियों के पताबिक आउनलाइन पोर्टल फिर से खुलने पर ही खरीदा जाएगा गेहू चंदौली में बंडी समीती की अव ववस्था और वारिश के भेट चड़ी किसान किसानों को फेकनी पड़ी सबसिया पिली भीट के बीएसे ऑफिस में अध्यात कारणों से आग लग गई आग पर फाइब रिगेट ने काबू पाया राजे महिला आयोग की सदसे प्रभाग गुपता ने चित्रकूट के जिला अस्पताल, ब्रधा अश्रम और साउदाइक स्वासे केंदर शिव रामपूर का ओचक नेरिक्षण किया इस दोरान उन्होंने अब वबस्था मिले पर सम्बंदित अधिकारियों को पटकार भी लगाई रामपूर में धीमने बारिश को देखते हुए सभी नालों की सफाई के नरदेश दिये हैं अजेपूर और पनवडिया का नरिक्षण कर सफाईकारियों का जाजा दिया मतरा में गंगा दशेहरा की तैयारियों में जुटा पुलिस प्रिशासन यमुना में सापसफाई और सुरक्षब वबस्था का अधिकारियों निलिया जाय सा संभल में दियमने की अनोखी पहल जिले को सुन्दर बनाने और प्रदूशन मुक्त करने के लिए शुरू की ब्रक्षा रोपन मुहिंद टांडा से लालपुर जाने वाली आस्थाई पुल को किया गया बंद दूरी की बजह से लुग नदी पार करने को मत्पूर